Welcome back! क्रिशी कानून को लेकर सरकार किसानों को समझाने की हर मुम्cyj कोशिश कर रही है MSP से लेकर हर उस मुद्दे पर बाचीथ की बात कह रही है जिस पर किसानों को आतराज है रक्षा मंतरी राजनाट सिंग ने भी आज किसानों को लेकर एक बड़ी बात कही राजनात सिंग ने कहा कि MSP जारी है जारी रहेगी राजनात सिंग ने कहा जब तक मोदी सरकार है किसानों से ना तो MSP का अधिकार लिया जाएगा ना ही कॉंट्राक्ट फार्मिंग के नाम पर उनकी कोई जमीन झीन सकता है राजनात सिंग ने विपक्ष पर किसानों को गुमरा करने का भी आरूप लगाया किसी को लाबकारी बनाने का जो बड़ा सुधार कारक्रम अटल जी के दौर में सुरू हुआ था उसे आज हमारे प्रधान मंत्री तरी नरंद्र मोदी जी एक नई उर्जा और ताकत देने का काम कर रहे हैं साथियो मैं मोदी जी के नेत्रतों में किसी कल्यान की दृष्टिशे लिए गए सारे कदमों की चर्शा तो नहीं करूँगा मगर इस साल जो तीन नए क्रिशी कानून बनें उन पर अपनी बात थोड़ा विस्तार से जरूर करना चाहूंगा इसके माध्यम से किसानों को अपनी उपज जहां चाहें वहां बेचने की सही मायनों में आदादी मिली है और अपनी फसल को बेचने में होने वाली समस्याओं का अस्थाई समधान भी उने मिला है अब इस देश का किसान मंडी में अपनी महनत गिर्वी रखने के लिए मजबूर नहीं है इन किसी कानूनों के बन जाने के बाद देश का हर किसान पूरे देश में कहीं भी यहां उसे बहतर कीमत मिले अपनी फसल बेचने के लिए पूरी तरह से आदाद होगा बड़े जुर्भाग दिखी बात है कि देश में ऐसे लो जो किसानी का को भी नहीं आंते ऐसे आस्मानी किसान हमारे भोले भाले किसान भाईयों को बहला फुसला कर उन्हें दूसरी दिशाकी और बोड़ रहे हैं पर हमारा विश्वास है कि जैसे जैसे हमारे किसान भाई इन कानूनों का उद्देश समझते जाएंगे वैसे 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 उनकी चिंताएं दूर होती जाएंगी प्रभावी तरीके से इन किसी कानूनों से जुड़ी सारी आशंकाओं को पूरी तरह से दूर कर दिया है साथियो इस एटिहासिक किसी सुधार से उन लोगों के पैरों तले जमीन खितक गई है जो लोग किसानों के नाम पर अपने नहित स्वार साज़ते थे उनका धंदा खत्म हो जाएगा इसलिए जान बूच कर देश के कुछ हिस्सों में एक गलस वाहमी पैदा की जा रही है कि हमारी सरकार MSP की विवस्था खत्म करना चाहती है जबकि सचाई इसके ठीक बिपरीट है वह प्रधान वंतरी मोदी जी ही हैं जिन्होंने स्वामिन आथन आयोग द्वारा प्रस्पावित MSP फार्मूलों को स्वीकार किया है और उसी फार्मूले के टादेश में अब मिनिमम् सपोर्ट प्राइस की घोशना की जा रही है इसी साल या कानून लागू होने के बाद रभी की छे फ़सलों की MSP की घोशना की गई है जिसमें लगबग डेड़ गुने से दो गुने तक की MSP में पृद्धी की गई है MSP खत्प करने का इरादा ना इस सरकार का कभी था न है और आगे कभी होगा राजनात सिंग किसानों को भरोसा दिलाने की कोशिश कर रहे हैं तो इधर किसानों ने 29 दिसमबर की सुबह 11 बचे सरकार से बाचीत का समय ते किया है हालंकि किसान अभी भी क्रिशी कानून की वापसी तक आंदोलन को जारी रखनी की जेतावनी दे रहे हैं लेकिन सरकार ने उमीद जताई है कि बाचीत के जरिये समाधान निकल जाएगा क्रिशी मंत्री केलाश चौधरी ने कहा अगर किसान संगठन किसानों की नजरिये से बातीत करेंगे तो समाधान निकल सकता है राजनेतिक दलों से जुड़े लोग अपने नजरिये से बात करेंगे तो फिर समाधान निकलना कठिन होगा इसी भी समश्या का हल है वो बात्ची से निकलता है और निचेत रूप से मुझे विश्वास है कि 29 तारीको जो वारता होगी उसमें किसान की नजर से अगर वारता होगी तो निचेत रूप से हल निकलेगा क्योंकि राजनितिक लोग हैं वो इसमें राजनितिक डालना चारे हैं किसानों के कंदे पर बंदू करकर निसाना साधना चारे हैं और उसके अंदर देखा होगा वामपंती वृति के लोग हैं जो भी इसके अंदर खलल डाना चाह रहे हैं कि किसानों की समश्या का हल नहीं निकले कॉंग्रेस भी इसी के अंदर लगी हुई है तो कुल मिलाकर मेरा ये कहना है कि किसान की नजर से अगर देखेंगे आज देश के अंदर किसान समर्थन कर रहे हैं तो जो इस बिल के अंदर अच्छी चीज़े हैं जिसके अंदर कह सकते हैं कि किसानों को आज़ादी देने वाला बिल है किसान अपनी मंचाई इस्तान पर र और बिलकुल ही 29 तारी को किसान अपने मन की बात से अगर बात रखेंगे और जो किसान की बात करेंगे तो उसका हल निकलेगा और हमारी सरकार है वो निच्चित रूप से परदान मंतिजी की भी यही इच्छा है उन्होंने किसान सम्मान निदी का जब लॉंच किया था सभी किसानों खाता में पैसे डाल तो उस समय भी काता और आज भी हम तो यही कह रहे हैं कि बात चीज से हल निकलेगा चले खबर में यहां एक ब्रेक के लिए रुकेंगे और लोटेंगे इस वक्त की हेडलाइन्स के साथ